तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 में हमसे क्या पूछा गया, what is the total number of orbitals associated with the principal quantum number n equal to three. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो जो हमारे यहाँ पे principal quantum number होता है इसको हम यहाँ पे एन से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं यहाँ पे principal quantum number को एन से डिनोट करते हैं। और जो एन होता है वो हमारे यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, वन बी, टू बी, three B, four B. और ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, शेल होता है के एल एम एन, और ये हमारे यहाँ पे ऐसे चलता रहता है। और जो हमारे यहाँ पे एल होता है ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम कह सकते हैं, या हम इसको कह सकते हैं एजीमुथल क्वांटम नंबर। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एजीमुथल क्वांटम क्वांटम नंबर, और यहाँ हम इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं, इसका नाम क्या है यहाँ पे, ऑर्बिटल ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम। और जो हमारी यहाँ पे वैल्यू ऑफ एल होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, एन से कम होगी, एन माइनस वन होगी। हमेशा यहाँ पे क्या होगी, एन से एक नंबर लेस होगी। उसके बाद हमारे यहाँ पे आता है एम एल। एम एल हमारे यहाँ पे क्या है, मैग्नेटिक ऑर्बिटल क्वांटम नंबर। ये हमारे यहाँ पे क्या है, magnetic orbital quantum number, magnetic orbital quantum number है। और जो इसकी वैल्यू होती है वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, माइनस एल से लेकर minus L minus one, minus L minus two से लेकर फिर यहाँ पे आएगा जीरो वन, फिर यहाँ पे आएगा एल माइनस टू, फिर एल माइनस वन, ये एज इट इज़ ऐसे चलता रहेगा। तो हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, एन की वैल्यू थ्री दे रखी है, और इसमें जो हमारे यहाँ पे एल की वैल्यू होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, जीरो वन टू होगी। तो अगर हमारे यहाँ पे एन इक्वल टू थ्री है और एल की वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या है, जीरो है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, एक थ्री एस ऑर्बिटल बनेगा। तो ये हमारे यहाँ पे क्या बनाएगा, एक थ्री एस ऑर्बिटल बनाएगा। ये हमारे यहाँ पे क्या है, एक थ्री एस ऑर्बिटल बनाएगा। और इसमें जो हमारे यहाँ पे मैग्नेटिक ऑर्बिटल क्वांटम नंबर होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा। सेकंड में यहाँ पे एन की वैल्यू थ्री होगी और एल हमारे यहाँ पे क्या होगा, वन होगा। तो इसमें हमारे यहाँ पे क्या होंगे, तीन थ्री पी ऑर्बिटल्स होंगे। कितने होंगे हमारे यहाँ पे, तीन थ्री पी ऑर्बिटल्स होंगे। और जो यहाँ पे मैग्नेटिक ऑर्बिटल क्वांटम नंबर होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, minus one zero positive one. कितना होगा, नेगेटिव वन से लेकर पॉजिटिव वन तक रहेगा मैग्नेटिक ऑर्बिटल क्वांटम नंबर। अगर यहाँ पे एन की वैल्यू थ्री है और एल हमारे यहाँ पे क्या होगा, टू होगा, मैक्सिमम हमारे यहाँ पे टू तक ही पहुँच सकता है। तो ये हमारे यहाँ पे कितने होंगे, फाइव थ्री डी ऑर्बिटल्स होंगे। कितने होंगे, फाइव थ्री डी ऑर्बिटल्स। जब यहाँ पे इसका ऑर्बिटल क्वांटम मोमेंटम कितना होगा, टू होगा, तो इसमें हमारे यहाँ पे कितने होंगे, फाइव थ्री डी ऑर्बिटल्स होंगे। और जो हमारे यहाँ पे मैग्नेटिक ऑर्बिटल क्वांटम नंबर होगा वो हमारे यहाँ पे कितना होगा, माइनस टू से लेकर पॉजिटिव टू तक। तो माइनस टू, माइनस वन, फिर यहाँ पे जीरो, फिर यहाँ पे प्लस वन, फिर यहाँ पे कितना आएगा, प्लस टू। तो जो हमारे यहाँ पे टोटल ऑर्बिटल्स है वो हमारे यहाँ पे कितने हो जाएंगे, टोटल ऑर्बिटल्स।
तो टोटल orbitals हमारे यहाँ पे कितने हो गए, वन थ्री एस ऑर्बिटल हो गया, उसके बाद हमारे यहाँ पे तीन थ्री पी orbitals हो गए और फाइव थ्री डी orbitals हो गए। तो टोटल हमारे यहाँ पे कितने हो जाएंगे, नाइन। तो सिंपल हम यहाँ पे एन का स्क्वायर भी कर सकते थे, तो एन का स्क्वायर हमारे यहाँ पे क्या होता, थ्री का स्क्वायर हो जाता, तो ये हमारे यहाँ पे कितना होता, नाइन होता। और आप चाहे तो यहाँ पे इसकी टेबल भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वैल्यू ऑफ एल, फिर यहाँ पे हमारा आ जाएगा सबशेल नोटेशन, सबशेल नोटेशन जो हमारे यहाँ पे एस पी डी एफ होता है, सबशेल नोटेशन, और उसके बाद हमारे यहाँ पे आ जाएगा number of orbitals, number of orbitals. तो यहाँ पे हमारा एल की वैल्यू अगर जीरो होगी, जो हमारे यहाँ पे ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम जीरो होगा, तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, सबसेल जो होगा इसका एस में होगा, और जो orbitals होंगे वो हमारे यहाँ पे क्या होंगे, फर्स्ट होंगे। उसके बाद अगर यहाँ पे वन वैल्यू होगी एल की, तो जो यहाँ पे नोटेशन होगा मतलब यहाँ पे पी orbitals में होगा, और जो नंबर ऑफ orbitals होंगे वो यहाँ पे थ्री होंगे। और अगर एल की वैल्यू टू हुई तो ये हमारे किस में आएगा, डी orbitals में आ जाएगा, एंड ये हमारे यहाँ पे कितने बनाएंगे, फाइव थ्री डी orbitals बनाएंगे। ऐसे ही यहाँ पे अगर यहाँ पे थ्री होता तो ये हमारे किस में आ जाता, एफ में आ जाता, तो यहाँ पे कितने आते हैं हमारे सेवन एफ orbitals बनाते। तो ये ऐसे आगे चलता रहेगा। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। हमें यहाँ पे क्या करना है, सिंपल आप चाहे तो ये यहाँ तक टेबल बना सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे ये वाली सारी चीज़ लिख सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे लिख सकते हैं, अगर यहाँ पे एल की वैल्यू हमारे यहाँ पे जीरो होगी तो हमारे यहाँ पे क्या होगा, थ्री एस ऑर्बिटल में होगा। एल की वैल्यू वन होगी तो वो हमारे यहाँ पे थ्री पी orbitals में होगा, तो वो भी यहाँ पे कितने बनाएंगे, तीन थ्री पी orbitals बनाएंगे। अगर एल की वैल्यू टू होगी तो वहाँ पे फाइव थ्री डी orbitals बनाएंगे। और उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पे मैग्नेटिक ऑर्बिटल quantum number भी लिख सकते हैं। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।